पाहन पूजे, पत्थर को पूजने से अगर हरि मिलता है तो मैं पहाड़ पूजूं। उन्होंने कहा है कि मंदिर, मस्जिद और गिरजाघर, यानी चर्च के बाहर, मंदिर के बाहर और मस्जिद के बाहर बैठे भिखारी इस बात का सबूत है कि अंदर सुनने वाला कोई नहीं है। अगर होता तो बाहर भिखारी नहीं होते। ग्रेटिट्यूड यानी कि जो भी आपकी लाइफ में है उसके लिए आप थैंकफुल हैं। आप थैंकफुल हो जाते हैं, धन्यवाद दे देते हैं, तो ईश्वर को लगता है कि मैंने जो उसको दिया है, इसको मिल गया है, इसको पता चल गया है, पार्सल डिलीवर हो गया है, रिसीव हो गया, अब इसको और दो। मैं कभी आया, बकरी है, नासमझ है, कभी मंदिर जाती है, कभी मस्जिद जाती है, मैं कभी आया? तो ये उनकी क्वालिटी ऑफ थॉट्स रही हैं, जबकि चीज़ों से परिणाम आने में, बेहतर रिजल्ट आने में समय लगता है। पाहन पूजे हरि मिले, मैं पूजू पहाड़, याते चाकी भली जो पीस खाए संसार। उनका ये कहना है अगर पत्थर को पूजने से भगवान मिलता है तो मैं पहाड़ पूजूं, पहाड़ पूजूं। पत्थर से अच्छा तो चाकी भली, यानी जिसमें आप अन्न पीसते हैं, जिससे पूरा संसार जो है वो आटा यानी कि अपनी रोटी खा पा रहा है। पाहन पूजे, पत्थर को पूजने से अगर हरि मिलता है तो मैं पहाड़ पूजूं। अब क्या होता है कि कई लोग के लिए वो पत्थर पत्थर होता है, कई पत्थर से मूर्ति बनाते हैं, मूर्ति में प्राण प्रतिष्ठा करते हैं और प्राण प्रतिष्ठा करने के बाद में उससे बात करते हैं। उनसे उनको बात ऐसी महसूस होती है जैसे ईश्वर से बात कर रहे हैं। वो मांगने नहीं, वो ईश्वर से बात करने जाते हैं। तो मेरे हिसाब से ये जो कबीरदास ने कुठाराघात किया है, कहीं किसी एक हद तक सही बात है, लेकिन अगर एक पूरा मैकेनिज्म उनको पता होता। एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, उन्होंने कहा है कि मंदिर, मस्जिद और गिरजाघर, यानी चर्च के बाहर, मंदिर के बाहर और मस्जिद के बाहर बैठे भिखारी इस बात का सबूत है कि अंदर सुनने वाला कोई नहीं है। अगर होता तो बाहर भिखारी नहीं होते। लेकिन कई लोगों का भी मानना है कि हम अंदर जाते ही भीख मांगने हैं। आप 99% लोगों को देखो, वो जाते ही अंदर चादर चढ़ा के रजाई मांग लेंगे, पैसे चढ़ा के चेक मांग लेंगे, लड्डू चढ़ा के छप्पन भोग मांग लेंगे। अगर आप ईश्वर से बात करने जा रहे हैं, डिस्कस करने जा रहे हैं, ये सब कुछ सही चलता है। पता है, जीवन में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसको हम कहते हैं ग्रेटिट्यूड। ग्रेटिट्यूड यानी कि जो भी आपकी लाइफ में है उसके लिए आप थैंकफुल हैं। जो भी आपके लाइफ में है, बीइंग थैंकफुल कि जो है वो अच्छा है। ये दुनिया का एक इतना बड़ा फीचर है जिसके माध्यम से आप थैंकफुल हो जाते हैं, धन्यवाद दे देते हैं, तो ईश्वर को लगता है कि मैंने जो उसको दिया है, इसको मिल गया है, इसको पता चल गया है, पार्सल डिलीवर हो गया है, रिसीव हो गया, अब इसको और दो, इसको और दो। But if you are not thankful, if you are not thankful, then ईश्वर को लगता है कि नहीं, इसको जो दिया है उसी का नहीं पता अभी तक, और तो क्या दूं उसे। हमें ये समझ लेना है कि हमें मांगने की उम्मीद नहीं करनी, क्योंकि मांगोगे तो मारे जाओगे। इस चीज को रट लेना है, क्योंकि कई बार मूर्ति पूजा एक ऑब्जेक्ट meditation भी होता है, जिसमें आप ईश्वर की तरफ, भगवान की तरफ देखकर अपने सांसों को, अपने फोकस को सेंट्रलाइज कर रहे होते हैं, उनसे बात करने का प्रयास कर रहे होते हैं, गहर गहरी ध्यान मुद्रा में जाने का प्रयास कर रहे होते हैं, शांति पाने का प्रयास कर रहे होते हैं, जो अच्छी बात है, अच्छी बात है। एक बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। भारत में कबीर पंथ को मानने वाले लोगों को कबीर पंथी कहा जाता है, और छत्तीसगढ़ जैसे राज्य में ये सबसे ज़्यादा है। तकरीबन भारत में डेढ़ करोड़ लोग कबीर पंथ को फॉलो करते हैं। हिंदू भी फॉलो करते हैं, मुसलमान भी फॉलो करते हैं, हिंदू ज़्यादा फॉलो करते हैं। एक समय की बात है, कबीरदास ने एक बकरी पाली हुई थी। बकरी बकरी कई बार मंदिर में घुस जाती, वहाँ के पेड़ पौधे खा जाती, कई बार मस्जिद में घुस जाती, वहाँ के पेड़ पौधे खा जाती। मौलवी परेशान, पुजारी परेशान, दोनों एक बार परेशान होकर कबीर के पास में पहुँचे कि कबीर क्या चक्कर है यार, ये तेरी बकरी को संभाल के नहीं रख सकता क्या यार, कभी मंदिर में घुस जाती कि मस्जिद में घुस जाती। बोले ना समझ है, मैं कभी आया, बकरी है ना समझ है, कभी मंदिर जाती कभी मस्जिद जाती है, मैं कभी आया। तो ये उनकी क्वालिटी ऑफ थॉट्स रही हैं। और ऐसे लोग जो अपना एक धर्म बनाते हैं, वो इस धरती पर सम्मानीय है, हमेशा हमेशा के लिए सम्मानीय है। लेकिन ओजस्वी तेजस्वी तपस्वी भारत, ओटीटी भारत एक मिशन है और उसका उद्देश्य ये है कि दुनिया में जितनी भी बेहतरीन बातें हैं, मुझे पता है ओटीटी भारत के मिशन से जुड़े लोग एक बार, दो बार, तीन बार, एक साल, दो साल, या हो सकता है एक सेशन दो सेशन कनेक्ट रहेंगे फिर भूल जाएंगे। जबकि चीज़ों से परिणाम आने में, बेहतर रिजल्ट आने में समय लगता है।